सो कैसे हो दोस्तों, I hope बढ़िया हो गए। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप लोग अपने स्मार्टफोन में यहाँ पे आईफोन को तो कन्वर्ट कर सकते हो, जो कि मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी है, आपको आई बटन पर नहीं तो लास्ट में सजेस्ट हो जाएगी, जाके देख लेना। अब यहाँ पे हम बात करते हैं कि आप लोग अपने फ़ोन में जो iOS 16 का जो यहाँ पे डेप्थ इफेक्ट यहाँ पे जो कि AOD यहाँ पे क्लॉकिंग में वर्क करता है, आप उसको कैसे इनेबल कर सकते हो। अब देखो काफ़ी सारे लोगों को यहाँ पे कंफ्यूजन क्रिएट हुआ होगा, तो मैं ईजिली सिंपल सॉर्ट कर देता हूँ। अब देखो यहाँ पर हमारा जो नॉर्मल डिवाइस देखने को मिलता है, यहाँ पे हम क्लिक करते हैं ऑलवेज ऑन डिस्प्ले पे जो इफेक्ट देखने को मिलता है, ये यहाँ पे iOS 16 से इंस्पायर यहाँ पे किया गया है, जो कि यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा स्मूथली सा यहाँ पे डेप्थ इफेक्ट इसमें क्रिएट होता है, जो कि काफ़ी सारे लोगों ने अपने एंड्रॉइड फोन में स्विच करने की कोशिश करी लेकिन वो यहाँ पे नहीं कर पाए। लेकिन यहाँ पे ये Xiaomi ने कर दिया, एंड Xiaomi ने नहीं किया भाई, यहाँ पे जो डिज़ाइनर है उन्होंने क्रिएट यहाँ पे कर दिया। एंड आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके से देखने को मिलता है, जो कि आप लोग देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंगली आपको यहाँ पे जो कि आपको यहाँ पे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के इफेक्ट देखने को मिलेंगे। एंड इसका जो एनिमेशन है वो iOS 16 के डेप्थ इफेक्ट से काफ़ी ज़्यादा रिलेटेबल है, तो आपको वैसा ही यहाँ पे UI and experience देखने को मिलेगा, जो कि आप लोग अपने फ़ोन में इसको इनेबल कर सकते हो, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। एंड अगर आप लोगों को ये वाली वीडियो पसंद आती हो जरूर वीडियो को लाइक करना। एंड ये चीज़ यहाँ पे बिना रूट के बिना किसी एप्लीकेशन के होने वाली है, तो मन वीडियो काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। बस आपको वीडियो को लाइक करना है, वीडियो को कमेंट करना है, वीडियो को शेयर करना है, चैनल को Subscribe करना है एंड यहाँ पे हमको वीडियो स्टार्ट करनी है। अब नॉर्मली देखोगे यहाँ पे जो आईफोन है वो यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे ये आईफोन तो नहीं है, ये तो Xiaomi का Redmi Note 11 है जो कि आपको देखने को मिल जाता है। लेकिन हम बात करते हैं ऑलवेज ऑन डिस्प्ले की, जो कि यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी, जो कि यहाँ पे डेप्थ इफेक्ट होता है ना ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में, वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि यहाँ पे देखते हो टर्न ऑन एक लाइटली तरीके से यहाँ पे होता है एंड काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। एंड वन ही क्लिक में आप काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, जो कि यहाँ पे MIUI के जो ऑलवेज यहाँ पे स्टॉक जो कि आपको AOD फीचर या बोल सकते हो डिज़ाइन देखने को मिलते हैं, उनसे भी छुटकारा मिलेगा। एंड आप लोग कस्टम यहाँ पे यूज़ कर पाओगे बिना किसी यहाँ पे आपको कोई भी टेक्स्ट या कुछ भी नहीं देखने को मिलता। बस आपके फ़ोन में ये चीज़ यहाँ पे आपको होना चाहिए कि आपके फ़ोन में जो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले ना वो फीचर यहाँ पे आपके फ़ोन में होना चाहिए, तभी आपके फ़ोन में यहाँ पे ये फीचर वर्क करेगा। अगर आपके फ़ोन में ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का सपोर्ट नहीं है तो आपके फ़ोन में ये वर्क नहीं करने वाला। एंड यहाँ पे MIUI 13 14 कोई इतना वैलिड नहीं है, तो आप लोग अगर MIUI 12 पे भी हो, अगर आपके फ़ोन में ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का सपोर्ट है तो आप लोग भी इसको यहाँ पे इनेबल कर सकते हो। तो यहाँ पे हम इसको अप्लाई करना बताते हैं, मैं अपने डिवाइस को नॉर्मल कर लेता हूँ एंड आप लोग भी यहाँ पे इसको देखना एंड साथ ही साथ इसको एंजॉय करते हैं। एक लिंक देखने को मिलेगा, वहाँ से जाके आप लोगों को फाइल DOWNLOAD करनी पड़ेगी जो कि टेलीग्राम पे अपलोडेड है ऑलरेडी। तो आप लोग टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, क्योंकि आप लोगों का फायदा ही होगा, आप लोगों को यहाँ झंझट फ्री रहोगे। तो अब सबसे पहले कुछ नहीं करना है, देखो सबसे पहले फाइल DOWNLOAD करने के बाद फाइल मैनेजर को ओपन करना। फाइल मैनेजर आपका नॉर्मली कुछ इस तरीके से यहाँ पे ओपन होगा, आपको यहाँ पे DOWNLOAD में जाना है, आपको यहाँ पे टेलीग्राम के अंदर वो फाइल देखने को मिलेगी जो कि आपको कुछ इस तरीके से यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। देख सकते हो iOS यहाँ पे देखने को मिलेगा, AOD लिखा होगा एंड MIUI लिखा होगा। इस पर क्लिक करना है, एक्सट्रैक्ट here कर देना। अब यहाँ पे देखोगे iOS AOD MIUI कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। अब इसके अंदर यहाँ पे क्लिक करना है, क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखो कुछ इस तरीके से आपको नंबर वाला फोल्डर देखने को मिलेगा।
अब आपको आ जाना है बाहर, एक बार यहाँ पे जो है चेक कर लेना। देखो क्यों काफ़ी सारे जो यूज़र्स होते हैं वो फर्स्ट टाइम किसी भी चीज़ को अप्लाई कर रहे होते हैं। यहाँ पे MIUI के फोल्डर में जाना, बैकअप का एक फोल्डर देखने को मिलेगा। यहाँ पे देख सकते हो बैकअप का एक फोल्डर, उस पर क्लिक करना। अब उसके अंदर आपको एक फोल्डर देखने को मिलेगा ऑल बैकअप। अगर आपको नहीं देखने को मिल रहा तो आप लोग यहाँ पे देखो इस टेक्स्ट को ऑल बैकअप के नाम से आपको एक फोल्डर यहाँ पे क्रिएट करना है। क्रिएट करने के बाद यहाँ पे देखो उसके अंदर आपको कुछ भी नहीं, यहाँ पे जो भी होगा उसको डिलीट कर देता हूँ मैं ताकि दोबारा से कर सकूँ। ऑल बैकअप करके आपको एक फोल्डर क्रिएट करना है। यहाँ पे देखो आपको टेक्स्ट भी क्लियर दिख रहा होगा। यहाँ पे देखो तो ऑल बैकअप आपको कहीं पे भी स्पेस नहीं देना, ये फोल्डर क्रिएट कर लेना। काफ़ी सारे लोगों के फ़ोन में यहाँ पे फोल्डर क्रिएट होगा। अब इसके अंदर देखो कुछ भी चीज़ नहीं है। अब यहाँ पे हम आ जाते हैं बाहर। बाहर आ जाने के बाद जहाँ पे हमने वो फाइल एक्सट्रैक्ट की थी, आपको वो वाली फाइल में से यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से यहाँ पे करना होगा। बैक आ जाते हैं यहाँ पे क्लिक करके, यहाँ पे जो नंबर वाला फोल्डर है इसको क्लिक करना। क्लिक करने के बाद मूव पे क्लिक करना है, यहाँ पे जाना इंटरनल स्टोरेज। अब यहाँ पे MIUI के फोल्डर पे बैकअप ऑल बैकअप एंड यहाँ पे जाकर आपको उसको कर देना है पेस्ट। यहाँ पे देख सकते हो इजीली जो हो चुका है पेस्ट। अब यहाँ पे देखोगे ऑलवेज ऑन आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे आपके सामने यहाँ पे आ चुका है। आ जाने के बाद अब सबसे पहले आपको यहाँ पे ओपन करनी होगी फिर से सेटिंग। सेकंड सेटिंग ओपन करने के बाद अबाउट फोन, अबाउट फोन में जाने के बाद MIUI एंड यहाँ पे देखोगे थर्टीन आपको देखने को मिलता है। इसमें कोई ज़रूरी नहीं है कि आपके फ़ोन में थर्टीन, फोर्टीन या फिफ्टीन जो भी हो, ज़रूरी नहीं है। बस आपके फ़ोन में जो ऑलवेज ऑन है उसका सपोर्ट होना चाहिए। बैकअप एंड रिस्टोर पे क्लिक करना। यहाँ पे आपको देखने को मोबाइल बैकअप देखने को मिलेगा। अगर आपके फ़ोन में पासवर्ड लगा हुआ है तो आपको पासवर्ड देखने को मिलेगा। दोनों को अनटिक कर देना। यहाँ पे अनटिक करने के बाद रिस्टोर पे क्लिक करना। आपको यहाँ पे एक साइज देखने को, नंबर देखने को मिलेगा। अगर आपको यहाँ पे ये ऐसा देखने को नहीं मिल रहा है, यहाँ पे जो टेक्स्ट लिखा हुआ है ये देखने को नहीं मिला, तो यानी कि आपने जो बैकअप फोल्डर बनाया है वो यहाँ पे ठीक से बना नहीं है या आपने फाइल कहीं और पर पेस्ट करी है। आपको जब भी देखने को मिलेगा आपको इस पर टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पे चेक कर लेना कि ये बैकअप किसका हो रहा है। अब यहाँ पे देखो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का आपको शो करेगा। रिस्टोर पे आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे देखो यहाँ पे रिस्टोर पे आपको क्लिक कर देना है, फिनिश कर देना है। फिनिश करने के बाद आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा आपके फ़ोन में वो यहाँ पे इनेबल हो जा चुका है। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में आना, इसको यहाँ पे ऑन कर लेना। अब ऑन करने के बाद आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, जो कि आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाला है, जो कि आपको यहाँ पे सारे के सारे जो टेक्स्ट हैं वो यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर हम अपने फ़ोन को करते हैं लॉक एंड फिर मैं थोड़ी सी यहाँ पे लाइटिंग जो लो कर लेता हूँ ताकि आप लोगों को परफेक्टली दिख सके। तो यहाँ पे देखो जो आपको परफेक्ट व्यू है वो यहाँ पे देखने को मिलेगा कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पे देखो मैं फ़ोन को यहाँ पे अनलॉक करता हूँ या लॉक करता हूँ तो जितनी बार भी मैं आपके फ़ोन के सामने यहाँ पे आऊँगा तो यहाँ पे देखो ये जो यहाँ पे जो डेफ इफेक्ट है वो तो यहाँ पर iOS वाला वर्क करता ही है, लेकिन हमारी जो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का जो यहाँ पे स्टाइल है वो यहाँ पे हर बार चेंज होता है जब भी हम अपने फ़ोन को यहाँ पे प्रेस लॉक के लिए करते हैं। यहाँ पे देखो बस आपको सिर्फ इतना ही करना है एंड आपके फ़ोन में यहाँ पे जो देख सकते हो अलग अलग स्टाइल आपको चेंजेस होते हुए देखने को मिलेंगे। यहाँ पे मैंने लाइट लो कर दिया ताकि आप लोगों को परफेक्टली दिख सके। एंड यहाँ पे देखना, अब इस बार यहाँ पे देखना कि आपको एनिमेशन कितना स्मूथली आपको देखने को मिलेगा। तो अब हम इसको देख, देखते हैं एंड यहाँ पे देखो जो एनिमेशन है वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथली देखने को मिलता है, जो कि iOS का डेथ इफेक्ट यहाँ पे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के लिए यहाँ पे वर्किंग करता है, जो कि iOS 16 में यहाँ पे रिलीज किया गया था। एंड ये आईफोन 14 प्रो मैक्स में देखने को मिलता है, उसमें ज़्यादा अच्छा बेटर यहाँ पर परफॉर्मेंस करता है, जो कि आप लोग देख सकते हो। एंड अभी तक यहाँ पे देखो भाई सारे के सारे जो स्टाइल हैं वो यहाँ पे हर बार न्यू आ रहे हैं, कोई भी यहाँ पे अभी तक रिपीटेड नहीं हुआ है। एंड आपको ऐसी करंटली काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे अनोइंग एंड काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग देखने को मिलते रहेंगे। अगर आपके फ़ोन में यहाँ पे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले सपोर्ट करता है तो ही आपको यहाँ पे फीचर देखने को मिलेगा एंड आपके फ़ोन में ये वर्किंग करता हुआ देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे हम लाइट को तेज़ कर लेते हैं तो यहाँ पे देखो कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आपके फ़ोन में जो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले वाला फीचर है ना, तभी आपको यहाँ पे वर्किंग करता हुआ देखने को मिलेगा, नहीं तो आपके फ़ोन में यहाँ पे वर्किंग नहीं करने वाला है। यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरीके का आपको स्टाइल देखने को मिल जाएगा। माई थीम पे क्लिक करके तो ये सारे स्टाइल आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, जो कि आप लोग इनमें से कौन सा भी चूज़ कर सकते हो, या आप नॉर्मल भी रहोगे रखोगे तो नॉर्मल ज़्यादा बेटर है, जिसमें कि आपको यहाँ पे चेंजेस होते हुए देखने को मिलेंगे एंड कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि iOS 16 वाला यहाँ पे आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले डेफ इफेक्ट आपके फ़ोन में वर्किंग करता हुआ देखने को मिला है। I hope so आप लोगों को ये यहाँ पे इंटरेस्टिंग लगा होगा। अगर आपको आपके फ़ोन में यहाँ पे अप्लाई हो चुका है तो इस वीडियो को लाइक करना, क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक आपके लिए यहाँ पे आते रहेंगे। तो चैनल को Subscribe करना, वीडियो को शेयर कर देना, वीडियो में कमेंट करना कि नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर होनी चाहिए। इसी के साथ हम मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।